यार आपको Choose an operating system उस बारे में बताऊंगा। मैं सिस्टम को ऑन कर लेता हूं, सिस्टम ऑन होने देते हैं और देखो आप लोग का सामने इस तरह का इंटरफेस आ चुका है। Choose an operating system Window 10 on volume 3, नीचे में भी सेम है Window 10 ऑन वॉल्यूम 3। यहाँ पे आप अपना विंडो सिलेक्ट कर सकते हो, Windows 10 यूज कर रहे हो, 7 यूज कर रहे हो, 5 यूज कर रहे हो, जितना भी विंडो यूज कर रहे हो आ जाएगा, आप सिलेक्ट कर सकते हो। मैं आप लोग को दोनों ट्रिक्स बताऊंगा। आप लोग का इस तरह सिस्टम आ रहा है, आप लोग डिफ़ॉल्ट करना चाहते हो, सिस्टम ऑन करते ही डायरेक्ट आपका विंडो ओपन हो जाएगा। और जिन लोग का डायरेक्ट ओपन हो जाता है उन लोग choose on operating system on करना चाहते हो, आप लोग ऑपरेटिंग सिस्टम चूज करना चाहते हो, इस तरह का इंटरफेस जैसे आया आप लोग का ऐसा करना चाहते हो, यह भी मैं बताऊंगा आप लोग इस तरह से कैसे कर सकते हो। अंदर चला जा रहा हूँ विंडो का, मैं वो भी पिन दे के ऑन कर लेता हूँ, ओपन हो गया। वो भी क्या कर रहा हूँ, नीचे सर्च बार में चला जा रहा हूँ और यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ View advanced system setting. पहले से सर्च किया था इसलिए यहाँ पे शो हो चुका है। आप व्यू एडवांस लिखेंगे तो View advanced system setting आ जाएगा। तो अंदर चला जा रहा हूँ, यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे थोड़ा पास लेके जा रहा हूँ, नीचे आप लोग को देखने को मिल जाएगा Startup and Recovery. सेटिंग में चला जाना है, इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। वो भी यहाँ पे टिक लगा हुआ है फर्स्ट Option पे, time to display list of operating system, यहाँ पे टिक लगा हुआ है। इसलिए मैं जब सिस्टम को ऑन करता हूँ तो सामने लिस्ट चला आता है, दो विंडो चला आता है। आप भी चाहते हो सिस्टम को ऑन कर रहे हो, आपका सामने विंडो आएगा और आप ऑपरेटिंग सिस्टम चूज करके अंदर आओगे। ऐसा चाहते हो तो फर्स्ट वाला Option में टिक लगा के रखना, time to display list of operating system. लेकिन आप चाहते हो आप सिस्टम को ऑन कर रहे हो, डिफॉल्ट विंडो ओपन हो जाएगा, सिस्टम ऑन करते ही विंडो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे फर्स्ट Option पे टिक हटा देना और सेकेंड Option में टिक लगा देना, time to display recover option when need, यहाँ पे टिक लगा लेना और नीचे ओके कर लेना। यहाँ पे मैं ओके कर लेता हूँ, ओके कर लिया, यहाँ पे सेटिंग हो गया। वो भी मैं आप लोग को रीस्टार्ट करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे जाके मैं रीस्टार्ट कर लेता हूँ क्योंकि वो भी ओपन तुरंत ओपन हो जाएगा। यहाँ पे रीस्टार्ट मैं कर लेता हूँ, रीस्टार्ट होके तुरंत ओपन होगा और डायरेक्ट विंडो ओपन हो जाएगा। देखो रीस्टार्ट कर लिया, वो भी ओपन हो रहा है तो ओपन होने देते हैं, डायरेक्ट विंडो ओपन हो जाएगा, वो भी विंडो आ जाएगा। यहाँ पे देखो डायरेक्ट विंडो ओपन हो गया, Choose an operating system नहीं आया, डायरेक्ट ओपन हो गया। आप भी इस तरह से कर सकते हो, डायरेक्ट आपका विंडो ओपन हो जाएगा। लेकिन आप चाहते हो आपको Choose an operating system चाहिए, आप चूज करना चाहते हो तो दोबारा से मैं सर्च में चला जा रहा हूँ, दोबारा से आप सर्च कर लेना View advanced system setting.
और अंदर चला जाना, सेटअप एंड रिकवर सेटिंग का अंदर चला जाना। इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। सेकेंड वाला टिक हटा लेना, फर्स्ट वाला टिक सिलेक्ट कर लेना और ओके में क्लिक कर लेना। और दोबारा से मैं रीस्टार्ट कर रहा हूँ आप लोग का सामने, और मैं रीस्टार्ट कर देता हूँ। यहाँ पे सिस्टम वो भी रीस्टार्ट होने देते हैं। Choose an operating system आएगा अभी और विंडो चूज करने के लिए बोलेगा। सिस्टम ऑन हो रहा है, सिस्टम ऑन हो गया, वो भी चूज करने के लिए बोल रहा है। Choose an operating system पूछ रहा है, तो मैं चूज कर लेता हूँ। वो भी मैं पिन दे के अंदर जा रहा हूँ। मैं सर्च में जा रहा हूँ, View advance system setting search कर रहा हूँ। इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। सेटअप एंड रिकवर सेटिंग में जा रहा हूँ और सेटिंग में आने के बाद इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, जैसे मैं आप लोग को दिखा चुका हूँ पहले भी। आप चाहते हो आपको नहीं पूछेगा, आप सिस्टम को ऑन कर रहे हो, डायरेक्ट डिफॉल्ट विंडो ओपन हो जाएगा। सेकेंड वाला में टिक लगा के रखना, time to display recover option when need. Second वाला में टिक लगा के रखना, आप सिस्टम को ऑन कर रहे हो, डिफॉल्ट विंडो ओपन हो जाएगा। जो भी विंडो यहाँ पे सिलेक्ट करके रख रहे हो डिफॉल्ट विंडो ओपन हो जाएगा। लेकिन आप चाहते हो आप सिस्टम को ऑन कर रहे हो, आपको पूछेगा कौन सा विंडो आप चूज करोगे, आपको पूछेगा Choose an operating system, तो सेकेंड वाला में टिक हटा देना और फर्स्ट वाला में टिक लगा के रखना। आप जब सिस्टम ऑन करोगे आपको पूछेगा, आप विंडो सिलेक्ट करके अंदर आओगे। जो भी चूज करना चाहते हो चूज कर लेना और ओके में क्लिक कर लेना, नीचे ओके में क्लिक कर लेना, आपका सेव हो जाएगा। मुझे लग रहा है आप लोग को जानकारी मिल चुका है, आपको जो जानना था। और भी कुछ जानकारी चाहते हो कमेंट में इंस्टा में पूछ लेना। और ये वीडियो आप लोग के लिए थोड़ा भी यूजफुल है, वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना। आगे किसी और यूजफुल वीडियो के साथ मिलते हैं।